ओरी चिरैया नन्ही सिचिडिया अंगना में फिर आजारे ओरी चिरैया नन्ही सिचिडिया अंगना में फिर आजारे अंधियारा है घना और लहू से सना किरनों कितिन के अंबर से चुनके अंगना में फिर आजारे जाता है इसलिए लग पूछ रहे हैं क्या होता है कैसे अपका माल भीता है हम साधी करके आये हैं बनारस से अब में बहुत परिसानी हुई यहां पर आये तो साधी करके तो हमारा आदमी पर हमारे साथ ले देए कि मुझे अपना बच्चे थे बच्चों के साथ लेकर कहा जो मैं तो मैं तो मैं तो यही पर होगी पर हमारे पड़ोस में एक लड़की आई लड़कियों ने कहा कि अगर तुमारे साथ अत्या चार हो रहा है तो तुम कहीं कुछ नहीं कर सकते हैं मैं नहीं कहां जम कंपलेट करने के लिए यह के वाइद कहां तुम भूरन जाओ जाओ गिए अपनी सव खका यह कोई चिपका जाखा गा ऐसे उन्हों मुझे फिर सारी बात्य सुनी उन्होंने पर सुनने बाद men नहीं पिर नहां पे इनके पास खबर किया खबर किया कि हाँ मैंडमी को पास गए हमारी सारी बात सुने चुन्ने के बाद मेधे अंके बाद मेरे पेम लिए मेध मेजर से हिमनद हुए कि हमारा कोई है हमें कोई पकड़ा है पक रका यकाद फर इसके बाद भीशे थर हिमनद बढ़ी फिर मेरे रहना सुरू कर दी importance फिर लेदर कंपनी में हम काम करने लगे, तो जाकिट आता था, जाकिट को हम प्रेस करते थे, पोर्डर डाल के, एक केमिकल आता है, केमिकल पोर्डर होता है, उस पर छिड़े के, फिर उसे प्रेस करते थे, कही हाँ जल जाता था, कही हाँ जल जाता था, कही हाँ जल जाता थ फर लोग खुद अपने आप से घ Renee कंपड़ी घे कंपनी में गहिंवे है 吸़ को बताते हूगए बनाते हूए हो फिर अपने देख ते दे देख देख अपने खुद भी बाईट के बनाने लगे बनाने के बाद में फिर उसके लिए यद पोटो क disag़िए छिए पर 색깔ं Means मैं खुद इंटरनेट खोलते हूँ योटो फोलके और जिसे अब मुझे नहीं आया तो मैं लिखके खुद देती हूँ नहीं दिसे अब तो फून तो आई रहा है तो हम भी इतने पढ़े लिखे हैं थोड़ा पसा कि हम इतना काम कर सकते हैं हमने तुझ पे हजारों से तम है किये हमने तुझ पे जहां भर के जुल्म किये हमने सोचा नहीं तू जोड़ जाएगी ये जमी तेरे बिन सूनी रह जाएगी किस के दम पे सजेगा मेरा अंग ना मेरे शादी को पाथ साल हो गए और उसके बाद एक बच्चा है मेरा ढाई साल का मेरा हैस्बन एकस्पायर हो गए बीमारी के का रहें उनके दिमाख में ब्रेंटी वी हो गया था तो नस्फटगी थी उनकी उस वज़े से उनकी देत हो गई कि उसके बाद देत होने के बाद में यहां पर आ गई थी मम्मी के पास आठ मैने से मैं यही रह रही हूं और मुझे वहां से कोई रिस्बोंस नहीं मिला सुस्राल वालों की तरफ से ना कोई खर्चा ना कुछ उनका फोन भी नहीं आता वो लोग पूसते भी ने मेरे पोता मेरे ना वो लोग देखने आए नहीं देखने है कि उसकी हालत कैसी है वह ज्यादा हालत खराब हो गए थी मेरी सुस्राल में रहती थी वहां पर भी उन लोगों ने बच्चे तक के दूद के पैसे मांग ले मुझे की अजार पे देके जा है यह दूद के पैसे कौन देगा मैं यहाँ पर अपनी मॅम्मी के पास रह रहा हूं अठ मैने से तो मुझे इहां के बारे में पता चला कि यहाँ पर फारम बरे जारे हैं महांके इस忘 कर्योंद के तो मुझे राखि मैडम ने बताया कि यहां पर आप से च्रेंद kita आ गई जाएगी और आपको जौब दी जा कि 45 si 對 Siki 45 वेट सिक히 मैंने मां पर उसके बाद घम उसकी प्रैक्टिक कऱिए कापा सेड़ा भी जाते सारे ट्रेनिंग करने मैं जो यो बी अप्लाई हुई मैंने महां परे ट्रेनिग मैं पढ कर Elvis ट्रेनिंग वह करने कि जाती ती नहीं पेर हमें रस्ति पेर कूदणा उचाय से कूदना लंबाई रस दराइं've की एक सॉर्णा सब्सक्राइश को looking on me a REM SE B4 जाना और वि Cait ली जैसे कहीं पेर की वेज़ेस agent देश Latin क बंद करना कैसे हर चीज हर involving हर twenty ढावर ची की ट्रेंङ डी हमें महिलाओ को कैसे शुरिक्सित रखना है कि भई कही गाड़ी में या कही बस में अकेली हो तो अपनी सेफटी किस तरह कर सकते हम चाहिए हमारे पास वह सब चीज चीज चिकाई गए हमें की वज़े से मेरे सुस्राल वाले कुछ पैस या कुछ भी नहीं दे रहे थे तो सीसर की वज़े से मैंने उन लोगों पर केस डाला और मैडम की वज़े से राखी मैम की वज़े से मैंने जो मेरे को डैट सेटिफिकेट वो लोग नहीं दे रहे थे उनकी मेरे सीसर की वज़े स मैंने वहाँ पे साटिफिकेट डेट साटिफिकेट गुडगावां से निकल वाई और पिल्सन के लिए अपलो अपलोए गरा उससे मेरी पिल्सन भी बंद गई है इंटरनेट यूज करती हूँ जो भी मैंने ट्रेनिंग में सीखा है मैं सारी पिछरे उसमें अपलोड करती रहती हूँ मुझे उसमें लाइक भी बहुत सारे मिलते हैं बहुत सी लड़किया मुझे पूस्ती भी है कि भाई यह तुमने कैसे करा तो मैं उन्हें बताती हूँ कि सीएसार से मैंने यह सब चीज सीखी है वहाँ पर आप जाओ फारब बरो तुमी ट्रेनिंग में इस सालो जो मेरी थ मोसले ने मुझे ठोड़ा वह करा तब मैं भार जाना सीखिएní मुझे यह पता चला कि बोसीज क्यासर होनी है व कैसे होनी है मैं झेले मुझे बताया कि तुम खुद कोशीश करो तब ही कुछ सेखोगी वह मैंने कोशसिश करती गई मैं सबूथ कुछ करपाई क adesso कि मैं ने क इसी चीज से हैं दीवारे उची हैं गलियां है तंग लंबी डगर है पर हिम्मत है संग पाउं पे छाले है सासे भुलन लड़ने चली हूं आजादी की जंग माम यहां पे मुझे 20 साल होगी और जब मैं यहां पर आके रही हूं तो यहां पर पानी की कोई सुविधा भी नहीं थी और मुझ से पहले और भी बहुत लोग रह रहे हैं यहां तो यहां पर एक लाइन गई जो जलबोड वालों की है उसमें से लीक पानी होता था तो हमारी फिर उसके बाद की पूरी बस्ति में पानी जाने के बाद में जब बस्ती पानी गल और आहां से Lots जैसे कि ओरते दिन भर काम करती है और आदमी दारू पीता है बच्चों को मारता है और गल्ट करता है तो हम से बरदास नहीं हुआ फिर उनका साथ देने लगे जैसे एक दो बार सो नंबर कोल बुलाई फिर उनको थाने में लेके गए तो फिर हमारी मुलाकात कमलेश मैम से हो कि हम इसी विशें पर काम करते हैं लेडिसो की मंदद करते हैं तो फिर चार साल से मैं से जुड़ी हूं मैं सिलाई करती हूं और लड़कियों को सिलाई सिखाती भी हूं जैसे स्कूल से लड़किया आती है और वो सीकना चाहती है तो मैं उनको सिलाई भी सिखाती हूं और क जैसे में कपड़े शीलती हूँ और हमारी ये मेरी बतीजी है ये और मेरी बेटी है और भी लड़किया है और भी परिवार में से गली में से हैं तो वो इसकूल के बाद में मेरे पास बैठती हैं एक गंटे के लिए उन्हें ने मुझे कहा कि आप अच्छे डिजान तो बनात अनुट के शर्वा तो इनों ने मुझे दिखा तो मैंने इनको डिजैन बना कि ये तो उससे बहुत सा कुछी को भी मिलता है अच्छे-जैन भी मिलते हैं और मैं खूद बनाती हूँ फिर में इनको भी सिकाति हूं इस सब बैख्यास कर सके बहार na जाना पड़े और रिती की जंजीरे खा गई जंग, न्याए के मंदर भी हो गई भंग, जमाना चले ना चले मेरे संग, बोलूंगी हलना आवाज दबंग। हम पंगज भाई भैने और एक भाई हम पंगज भैने, तो ममी पापने पढ़ाय लिखाने क्योंकि बेटिया है कुछ करेगी नहीं, शादी जाएगी, तो कभी कुछ करी नहीं सकते है, इसलिए उन्हा नहीं पढ़ाया है थे बिद्ली लेगाए, फिर दिली तो कोठी में लग तो तो क्या काम करते थिए, रात दिन दाती थिू, जाड़ पोच्छा, खाना बनाना सब कुछinea तो नहीं क्या तो किया है पर जाय करिया है, फिर भी उनके ख्वार में रात दिन दाती थिए, घर हमारा जाती थि फिर घर में रहने लग गया उसके बाद फिर बेटी हुई तो वी बहुत प्राब्लम से हुई छे महीने की रिवली जे प्रीमीचुर बेबी हुई फिर उसको भी एमस हांस्पिटल में रखना पड़ा तीन चार महीना बच्चे के साथ मुझे भी रहना पड़ा तो मेरे घर थ कुछ नहीं कुछ नहीं सेंटर वालों मेरे बड़ी हेल्प करी उन्होंने मुझे बोला कि आप आगे बढ़ो पालर की काम करो तो मुझे पालर इसलिए करना सही लगा कि मुझे लगता मैं कर सकती हूं फिर धिरे और अपना क्लाइंट बनाती गई जिसे पर्ची बाटा लो पांच नहीं बुलाया फिर मैंने यहां पर खाजानी बुमेन पॉलोटिक स्री कि वह है वह मने एड़ कोर्स किया था एडवांस कोर्स किया उसके बाद भी अजकल पालर कर से ड़वांस होता है और वांस करते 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 फिर अब शटल हुम है कि बेटी को फिर स्कूल में बेटी भी पांत साल की होगी उसके सेंटर स्कूल में अड़िशन करवाया है कि सिंगल गल है उसके लिए मुझे गवर्मेंट इसकी फीस भी माफ कर दिया कि तुमने एक ही बेटी करा और तुमें बेटे के लालच नहीं है इंटरनेट वी में क heavy मुझे इंटर्वि करना जय उसके घरिया है इसे मैं को पता चल रहा है उसमें यह फसरी मुझे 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 बहुता शारी मिलते है बीडियो आते दिरे-धर कर के उसमें वीडियो से में देख तो उसमें फेशल वेशल हियर स्टाइल मेक अप वो सब म मिलता है. अब है मेरे बेटी मेरे बड़ी हेल्प करते है, जिपस भी कसहाती है. फेस्बॉक पर सिखाती है मुझे कैसे चलाना चाहिए कैसे सीखना आद बना О उनकी मदद पहले तो मुझे मिला था। मुझे कहीं जाना नहीं पड़ता है, घर बैठे-बैठे में को उसमें वीडियो आ जाता है, जो मैं देख के सीख सकती हूँ स्कै ends हुक्नित ही कि नय थारै के से चीज दिखाते हैं, हलम करते हैं, उसमें पी क्लाइन को स्पूश हो जाते हैं, देखते हैं, कपी चीज आता रहते हैं दिखाते हैं, मैं शर्च भी करते हूं जाता, आप सर्च करना शीख गई हूं तो सर्च भी करके उसमें फेश्बुक से दिख जाता हूं जाता है अमझे फेश्यल करना, आइबर कैसे बनाना, मेकप, बहर श्टायल सब को जा अब घर बेठे से करना तो छेले तॉटी को मैं भी घर मनेता था, जुटरइ चलाती। जेद चलाती हो, तो फोडनहीं अटेंड कर सकती है। तो लोग मुझे वर से में मेंसेच करदेता है। मैं बार में देख लेता है। बिजे नेट चलाना आगे अच्छा से अब नहीं जिसे अब तो फून तो आई रहा है तो हम भी इतने पढ़े लिखे हैं थोड़ा अपसा कि हम इतना काम कर सकते हैं क्या काम? जिसे अब नेट खोलना, नेट बन करना, क्या है इसको एसबुग निकालना और सारा काम जिसे अब और चीज हम उसमें से निकाल सकते हैं लिख के हम दे सकते हैं कि वह आ जाता है पहले मैं घर ते अकेले निकलती थी, मैं हमेसे घर में रहती थी मैंने मेरे को यह नहीं पता था कि उत्तनम नगर कहां पर आँ कि और मैं इतनी आगे बढ़ चुके किने मुझे यह पता है कि गुड़गावा की कौन सी जगा कहां पे हैं की जगा का पता करलेती हूं कि वह चीज कहां पे यह जो कि मेंने को कुछ नहीं पता था काग जो के बारे में मैंने अकेले अपने एजमिन के सब मेर यहां गिल जीने निकल वाकर हूं हैसारा कुछ अपने आप कारना मैं कभी किसी से हैल्प की मांगा मैं खुद अलाइस काम गयर अब जयनाना करो कि दूसरे बश्टिकी हैं रोड के उस पार की हो या इस पार की हो मैं हर लेड़स की मदध करती हूं ano कोई अच्छा लोग मिले तो और भड़ सकते और क्यूं नी कर सकते 하지 हां, बेखौफ आजाद है जीना मुझे बेखौचर से जीना मुझे खार आजाद है जीना मुझे ताल कर दो है कि अ है कि आ थके अ cann कि आ एंप math